जी को राट कहते हैं, जी धेर से बारुद निकले, उसे खाना परभारी साहब कहते हैं, इनी चन्द सब्दों के साथ मैं पनी बातों को खतम करता हूँ, जाहिए, धनपुरा कमिटी, खुरासा, एक मिनद, सबामे उपस्थिद हमारे मानिये वर्तमान परमोक गुलाम रभानी साथ के मैं सुकुरिया दया करता हूँ, आयन सर्वेट ये ना, सबान उपस्चिद हमारे आदर्निय जनाब खाना द्यक्ष राजीब कमार जाका मैं सुगुरिया द्या करता हूँ सबान उपस्चिद हमारे वर्तमान सिमरिया मुखिया वर्तमान सिमरिया सर्पन जैपरकास भाई करमट समासेवत अजीम साहेब भाई रफीक साहेब पत्रकार बभलू जर्जी साहेब और पज्जास समीति सदा जिजवान साहेब महजूब साहेब और हमारे थाना का जितना भी एस्विशन आधिकारी हैं मैं तमाम लोगों को उपस्थित उपस्थिति गोर से खैर मक्दम करता हूं भी शुकरियादा करता हूँ बोलने ने बहुत सारी बाते हैं लेकिन हमें एक बाद आप लोगों को बताना चाहते हैं महरम लहाराम के महरम लहाराम का अधिवार के मोके पर सांति समीति का जिमम्रांस अपना बेहतर परफरमेंस देखाया जंग्यों को कदम से कदम मिला करके लेकर के चलता रहा और इतनी मांदारी साथ तेहवार का जंग्यों के साथ कदम से कदम मिला करके चला कि तेहवार को सफल करा दिया और उसी उपलक्ष में हमारे जनाब ठाना ध्यक्त राजीव कुमार जहाजी एक सम्मान समारो का आयोडन किये है अभी हमारे आफाक से आप बोले थे यहाँ तक सही है कि जिन्दगी में पहली बार यह सम्मान समारो हम लोगों को नसीब हुआ है हम आपको अस्वास करते हैं फिर बोल रहे हैं जो किहार का सरजमीन पर गंगा जमना का तहजीव है यहां इंसानियत का पैगाम है, दोस्ती का पैगाम है, ना कोई हिंदू है, ना कोई मुसलमान है, ना कोई सिग है, ना कोई साई है, यहां तमाम लोग आपस में भाई भाई है और पूरे जिला में, पूरे जिला में नौ भी धान सवा है, छे भी धान सवा है, नौ बलोग है, अनेको थाना है, हमको ने लग रहागी कोई थाना अध्यक्ष, अपना थाना अंतरगत, साइस तरह का सम्मान समारों का आज़ा दिन क्या होगा लेकिन हमारे वरतमान थाना अध्यक्ष का हिम्मत को देखिए, इसकी बसासत को देखिए, इसकी जितनी भी तारीब किया जाए, इन्होंने हमारे मानने आदर नियस्पी साब से अपना परस्ताव डाल करके, जो क्याहट का सर्जमीन पर, तमाम कर्मट, तमाम कर्मट, तमाम ज आमने अपना परस्ताव रख करके सपीज साब से पास करा करके हम लोग गोविन देने का काम किया यह कंबरी बात नहीं है आप समझ सकते हैं हमारे ठाना परभारी का पहुँच सपीज साब के पास है और तमाम अभीकाडियों से बहतर पहुँच है ये कम बड़ी बात रही है और हम एक दिन बोले थे हमारे मानिये वर्तमान थांज अध्यक साहब जब उसका यहां से तबादला होगा निश्यत तोर पर वो इस भी साब कर्शी पर ही जाके बढ़ेगा आज भी हम बोले हैं कर भी बोलेंगे और हम आपसे सर आपसे आपको हम अश्यक करना चाहते हैं आपको हम धनवाद देना चाहते हैं आप तमाम हिंदु मुसलमान को बोला करके ये तो तेहवार मुसलमानों का था ये तेहवार मुसलमानों का था लेकिन सर आपको हम करना चाहत करते हैं हम यसे लोगों को धन्वाद पर करते हैं हम इसे लोगों गतना होती है और समाजी तत्य जो हमारा दिन बदी जो बरहा था उसमें लगाम लगा है, आरूप पर लगाम लगा है, वुराई पर लगाम लगा है, चोड़ी पर लगम लगा है, आज ऐला कि हमारा इलाके में हमारा गंदगी साब हो गिया है, और जितना भी हमारा जो लोग केस ले करके आते हैं, आप सबसे पहले पंचाधी करके समाधन करवाने का परियास करते हैं, जब पाटी उतावला हो जाता है तब आप केस इंडिरी करते हैं ये सबसे बड़ा खुब आपका जिन्दिगीम है पहले केस मत करो पहले समाधान करो मामला सौट आउट ने होता है तब केस करो इसी तरह कारिये कर दीगी आपका सर हमेशा रहा जूप्यार का जमीन से तमाम ब काइम करते में जा रहा है आप ये मिसाल पतपरता के साथ पूरे जूप्यार सर जमीन पर भूज रही है आप तारीब के लाइग हैं आप तारीब के हगदार हैं तमाम जंता आपके साथ हैं आप तमाम जंता के साथ रहिए हमारे साथ रहिए हम आपके साथ हैं और हम आपको क्या बोले सर जली को आप कहते हैं जली को आप कहते हैं जी जेर से बारुद निकले उसे ठाना परभाडी सहाब कहते हैं इन्हें सब्सक्राइब के साथ मैं फनी बातों को खतम करता हूं जैहिंग जैजो की हाथ नमस्कार सर ने बहुत बहुत शक्रिया दोस्तों आपने फुल वाज पूरा वीडियो देखा और वीडियो आप पसंद आया होगा पसंद आ जाए तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें और लाइक करें सबसकराइब करें और मेरी होसला अवजाई फर्माए शुक्रिया जजाक अल्ला अल्ला तबारक वताला आपको दोनों जहान में काम्याबी अदा फर्माए शाद वाबाद रखे फिर मिलते हैं नेक से वीडियोज में और एक अच्छे और शांदार वीडियोज आपके लिए लेकर हाज़र तो इजाज़त दीजिए फिर मिलते हैं दूसरी वीडियोज में अस्सलाम आलेकुम रह्मत लाही वबरकातु हूँ